नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महतो पूर्ण जानकारियों को ले करके आए आज हम अलसी के गुनों से वाकिफ होते हैं घी खाए मांस बढ़े अलसी खाए खोपड़ी दूध पिये शक्ति बढ़े भुलादे सब की हेकड़ी तेल तड़ का छोड़ कर नित घुमन को जाए मधु मेह का नाश हो जोजन अलसी खाए नित भोजन के संग में मुठी अलसी खाए अपच मिटे भोजन पचे कब जियत मिट जाए घी खाए मांस बढ़े अलसी खाए खोपड़ी दूध पिये शक्ति बढ़े भुलादे सब की हेकड़ी धात वर्धक बलकारक जो प्रिय पूछो मोए अलसी समान त्रिलोक में और न औश्रधिकोए जोनित अलसी खात हैं प्रात पियत हैं पानी कब हुन मिली हैं वैद्य राज से कब हुन जाई जवानी यह है अलसी की परिभाषा अलसी सेवन का तरीका अब हम जानते हैं हमने आपको बता दिया कविता के माध्यम से कि कितने गुन होते हैं अब हम जानते हैं इसको प्रियोक कैसे करना है हमें प्रती दिन 30-60 गराम अलसी का सेवन करना चाहिए 30 गराम आदर्श मात्रा है अलसी को रोज मिक्सी के ड्राइ ग्राइंडर में पीश कर आटे में मिला कर रोटी पराठा इत्यादी बना कर खाना चाहिए डाइबिटीज के रोगी सुबह शाम अलसी की रोटी खाएं कैंसर में वुडविंग आहार विहार की पालन पूरी श्रद्धा और पूनता से करना चाहिए इससे ब्रेड, केक, कुकिज, आइसक्रीम, चटनिया, लड्डू, इत्यादी स्वाधिष्ट व्यंजन भी बनाए जाते हैं अलसी को सूखी कड़ाई में डालिए, रोष्ट कीजिए, यानि कि अलसी को रोष्ट करते समय चटचट की आवाज करती है, ये ध्यान रखें जा सकता है, जिससे कि आपके पीट की सारी परिशानिया दूर हो जाएंगे, अलसी की पुल्टीस का प्रियोग गले एवम छाती के दर्द, सूजन तथा नीमोनिया और पसलियों के दर्द में लगा कर किया जाता है, इसके साथ है चोट, मोच, जड़ों की सूजन शरीर में कहीं गांठ या फोड़े उठने पर लगाने से शिघर लाप पहुंचता है, यह स्वसन नलियों और फेफणों में जमे कफ को निकाल कर दमा और खासी में राहत देती है, इसके बड़ी मात्रा विरेचक तथा छोटी मात्रा गुर्दों को उत्तेजना प्रदान करके मुत् इशकासन में सहायक होती है, यह पथरी मुत्र शरकरा और कश्ट के और कश्ट से मुत्र आने पर गुणकारी है, अलसी के तेल का धुआ सुमने से नाक में जमा हुआ कफ बाहर निकल जाता है, और पुराने जुकाम में लाब होता है, यह धुआ हिस्टीरिया रोग में भी गुणदर शाता है, अलसी के काड़े से एनिमा दे कर मलाशय की शुद्धी की जाती है, उधर रोगों में इसका तेल पिलाया जाता है, अलसी के तेल और चुने के पानी को इमलसन आग से जलने के घाव पर लगाने से घाव भिगरता नहीं है और जल्दी भरता है, पथरी, सुजाक एवं पेशाब की जलन में अलसी का फांट पीने से रोग में लाव मिलता है, अलसी के कोलहू से दबा कर निकाले गए, यानि कोड़ प्रोसेश्ड तेल को फ्रीज में एयर टाइट बोतल में रखें, सनायू रोगों, कमर दर्द एवं घुटनों के दर्द में यह 15 मिले लिटर की मातरा में सुबह शाम पीने से काफी लाव मिलेगा, इसी कारे के लिए इसके बीजों का ताजा चोन भी 10-10 ग्राम की मातरा में दूद के साथ प्रयोग में लिया जा सकता है, यह नाश्टे के समय अगर लिया जाए, तो सबसे ज़्यादा लाभानवीत करता है, बवासीर, भगंदर, फिशर, इत्यादी रोगों में अलसी का तेल यानि के अरेंडी के तेल की तरहीं इसको लेने से पेट साफ होकर मल चिकना और धिला निकलता है, इससे इन रोगों की वेदना शांत हो जाती है, अलसी के बीजों का मिक्सी में बनाया गया दरदरा च बरतन को ढख दें, तीन घंटे बाद चान कर पिएं, इससे गले एवम श्वास नली का कफ पिघल कर जल्दी ही बाहर निकल जाएगा, मुत्र भी खुल कर आने लगेगा, इसकी पुल्टीस हलकी घर्म करके फोडा, गाठ, गठिया, संधिवात, सूजन, इत्यादी में अग अलसी एवम गेहूं के मिश्रित आटे में ये भरपूर मात्रा में पाया जाता है, अलसी और गेहूं को बराबर मात्रा में लेकर के पिस लेना चाहिए, इसके बाद उससे बनी हुई रोटी का सेवन करना चाहिए, इससे आपको फाइवर भरपूर मात्रा में मिलेगा और आपका पेट बहुत ही क्लीन हो जाता है जिसकी वज़र से आपका पाचन तंत्र सही होता है मजबूत होता है आपका पेट सही रहता है जो डाइबिटीज में भी आपको लाप करता है ये फाइबर तो दोस्तों देखा आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए लेकर के आये थे अलसी के गुनों से अद्भुत गुनों से कहें तो ज्यादा बहतर होगा वाकिफ कराने के लिए कुछ एक महत्तो पूर्ण जानकारियां अगली बार हम आप सभी से चुड़ेंगे कुछ एक और महत्तो पूर्ण जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों